अब जाने हैं कि अप्रमालेकूं कैसे आप सब लोग हुमिद करती हूं आप सब रोकारियस से होंगे आज हम हसाड हरुसें किछन में बनाने जा रहे हैं बन सैंविच बन बनाने के लिए हमने पहले सबसे पहले चिकन मेरिनेट करने हुआ कि लिए मुझे चीज है चाहिए लाल बिर्ज चाहिए और हजब नमक चाहिए चिली सॉस चाहिए हमें 2 टेबल स्पून अब में लेमन मैरिनेट करने के लिए इसमें डालोंगे सबसे पहले हम चिकन का मैरिनेट कर लेते हैं चिकन का मैरिनेट करने के लिए 2 टेबल स्पून मुझे चिली सॉस चाहिए और में डालतूंगी हजबे जरूरत नमक चिकन पॉडर हाफ टेपल स्पून मिल्चे हाफ टेपल स्पून कुटीवी नाल मिल्च हाफ टेपल स्पून अब अधा लेमन डालकर अब मैं चिकन पॉडर हो गया है अब मैं इसको थोड़ी देर के लिए रख तूगी है अब हम बनाएंगे तो जिसके लिए हमें चीजे चाहिए टू टेबल स्पून मायो और टू टेबल स्पून ही हमें कैचप चाहिए अब हम इसमें थोड़ा सा लेमन जूस टाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे सोस हमारी त्यार हो गई है अब जो मैरिनेट किया था चिकन हम उसको बना लेते हैं टू टेबल स्पून में पैन में डालूंगी ओल और इसके अंदर में चिकन डालते हो रहे हैं और दस मिनट के लिए मैं इसे अपने दूंगे अब हमारा यह चिकन त्यार हो गया है अब हम इसकी शैलर्ट त्यार कर लेंगे ने चिकन अब बनाने के लिए दो चमची मुझे मायो चाहिए और दो चमची मुझे बल गोबी के चाहिए यह मैं इसके अंदर डारके मिक्स कर दोगी सब्सक्राइब तियार हो चुकी है यह मैंने ची तरह इसके अंदर मिक्स कर दिया है यह हमारी यह तियार हो चुकी है अब हम सब्सक्राइब कर लेते हैं सब्सक्राइब तो टेबल स्पून ओयल के लूँगी और इसके अंदर शिब बंगोबी और शिम्ला मेच डाल कर फ्राइब कर लूँगे अब हमारे यह सब्सक्राइब फ्राइब हो चुकी है अब हम इसमें है पे जरूरत काली मिर्चे डाल के फोड़ा से सिमिक्स कट लेंगे अब हमारी सबजी जो है ना फ्राइ हो चुकी है अब मैं इसके अंदर सबसे पहले अब मैंने इसके अंदर सॉस लगा दिये आप मैं इसके ओपर एक शुलाद का पता रख दूंगी उसके ओपर मैं लिए फ्राइब की वी शेलर जो है न वो रखोंगी अब मैं इसके ओपर माय वालीज लगा दूंगी अब मैं इसके ओपर यह चिकन की बोटिया रख दूंगी अब मैं इसके ओपर लगा दूंगी अब मैंने इसके अंदर ये सैलड लगा दी है अब इसी तरह से मैं बिस्मिल्हारमारे रहें दूसरा बंद भी त्यार करनेंगी अब हमारे ये बंद सैलविश ट्यार हो चुके हैं अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना पूलिए अपना बहुत जादा ख्याल रखिये खुश रहिए अल्हाफिस